नमस्कार दोस्तों, welcome to BYJU'S government exam prep. दोस्तों आज हम लोग daily current affairs में चर्चा करेंगे 3 दिसंबर 2020 के विभिन्न समाचार पत्रों में से, जो कि आपके आगामी परीक्षा, चाहे वो SSC हो, सीएचएसएल हो, कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल की परीक्षाएँ हों, Bihar SI, UPSI, other state services, इन सभी एग्जाम में यह हेल्प करेगी। तो आइए एक एक करके चर्चा करते हैं दोस्तों। राष्ट्रीय मामलों में आज पहली खबर है December to be celebrated as Gaurav माह, यानी इसको क्या कहेंगे, प्राइड मंथ। तो दोस्तों सशस्त्र बल ध्वज दिवस देश भर में हर साल की तरह इस बार भी 7 दिसंबर को मनाया जाएगा। और यह कब से मनाया जा रहा है? 1949 के बाद से। यह शहीदों के साथ साथ वर्दी में सेवा देने वाले पुरुषों और महिलाओं को सम्मान, समान रूप से सम्मानित करने के लिए यह किया जाता है, यह दिवस मनाया जाता है। तो दोस्तों यह उन लोगों का सम्मान है जो देश की सीमाओं की रक्षा के लिए बहादुरी से लड़ते हैं, यानी it is an honour for those who bravely fight to protect the border of the country. Addressing a function held in New Delhi to 2nd December 2020, the Defense Minister Shri Rajnath Singh voluntarily asked the countrymen for the Armed Force Flag Day Fund. याद रखना इसको भी ए डबल एफ डी, इसका फुल फॉर्म क्या है? Armed force flag day fund. तो दोस्तों हमारे देश के जो रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह, उन्होंने ध्वज दिवस कोष में योगदान देने का आग्रह भी किया है। अब ये जो कोष है, ध्यान रखना दोस्तों कि ए एफ एफ डी यानी फंड का उपयोग किसके लिए किया जाएगा? या सैनिकों के परिजनों के लिए, उनके पुनर्वास और कल्याण के लिए, उनके वेलफेयर के लिए, जिन्होंने अपने जीवन को कर्तव्य की पंक्ति में रखा था। तो ज-, दोस्तों इसमें जैसे विकलांगता का शिकार हो गए सैनिकों, वृद्ध, गैर पेंशन भोगी सेनाओं की विधवाओं और अनाथ बच्चों के पालन पोषण के लिए इस कोष का यह फंड जो यूज होगा इन सब के लिए किया जाएगा। इसमें जैसे शिक्षा अनुदान, विधवा बेटी विवाह अनुदान, विकलांग बच्चे अनुदान, चिकित्सा, यह सब अंतिम संस्कार, यह सब इसी फंड से खर्च किया जाएगा। और दोस्तों ये ध्यान रखना कि इसमें जैसे सशस्त्र बलों के जो ध्वज दिवस कोष है, ये जो फंड है, तो इसको जैसे पंजाब नेशनल बैंक, भारतीय स्टेट बैंक, इन सब में जमा कर सकते हैं। ये ध्यान रखिएगा दोस्तों। तो इसमें दिया भी गया है आईसीआईसीआई बैंक खाता नंबर भी। इस तरह से तीन महत्वपूर्ण बैंक हैं, यहाँ पर आप जमा कर सकते हैं, जैसे आईएफसी कोड और भारतीय स्टेट बैंक का, तो इन यहाँ पर आप जा, जा करके जमा कर सकते हैं। यह प्रत्येक दे-, देश के प्रत्येक नागरिक का यह कर्तव्य है कि हम अपने सेनाओं के, अपने सैनिकों के रिस्पेक्ट में यह कर सकें। तो दोस्तों इसी के लिए यह भारत के रक्षा मंत्री कल के ही दिन और दोस्तों भूतपूर्व सैनिकों समुदाय के कल्याण और पुनर्वास के लिए भारत सरकार द्वारा सशस्त्र बल ध्वज दिवस कोष का गठन किया गया, इसीलिए कि इन लोगों को ठीक से क्वालिटी युक्त जीवन जी सकें। और दोस्तों ध्यान रखना कि 32 लाख से अधिक भूतपूर्व सैनिक हैं और हर साल करीब 60,000 सोल्जर्स हमारे जो है रिटायर होते हैं। और हमारे केंद्रीय सैनिक बोर्ड के जो सचिव एयर कमांडर बी आहलूवालिया ने कहा, इस वर्ष दिसंबर महीने को सशस्त्र बलों और उसके वरिष्ठ सैनिकों के योगदान को सम्मानित करने के लिए हम गौरव माह के रूप में इसको मनाएंगे। तो ध्यान रखना दोस्तों, तो गौरव अब जैसे प्रश्न सीधे बन जाएगा कि प्राइड मंथ या गौरव माह भी इंग्लिश में लिख सकते हैं, तो गौरव माह इज रिलेटेड टू विच, या गौरव माह का संबंध किससे है, यानी इस बार, इस बार जो है सरकार सम्मानित कर रही है गौरव माह के माध्यम से, दिसंबर महीने का वर्ष गौरव माह के रूप में मना रही है, तो किसके सम्मान में मना रही है, ऐसा प्रश्न बन सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Boris Johnson can be guest on Republic Day. दोस्तों गणतंत्र यानी स्वतंत्रता दिवस और गणतंत्र दिवस, हमारे यहाँ जैसे स्वतंत्रता दिवस हम लोग 15 अगस्त को मनाते हैं, याद रखना दोस्तों इसी दिन हमारा भारत स्वतंत्र हुआ था। और 26 जनवरी को हम रिपब्लिक डे मनाते हैं, उस दिन हमारा भारत एक गणतंत्रात्मक देश बना था, India is a republic country बना था 26 जनवरी 1950 को। तो British prime minister Boris Johnson may be the state guest of India this time on Republic Day. दोस्तों इस बार के गणतंत्र दिवस में राजकीय मेहमान हो सकते हैं, ये इनका चित्र आप देख सकते हैं, बोरिस जॉनसन। पिछले दिनों जॉनसन के साथ टेलीफोन पर हमारे देश के प्रधानमंत्री की बातचीत हुई थी, जिसमें यह आमंत्रण दिया था कि मोदी व जॉनसन के बीच अभी जो, जो 27 नवंबर को वार्ता हुई थी, तो उसमें कोविड नाइन्टीन महामारी और पर्यावरण यानी इन्वायरमेंट पर डिस्कशन और द्विपक्षीय कारोबार बायलेटरल ट्रेड पर डिस्कशन, इन सब मुद्दों पर हुई। तो ऐसा माना जा रहा है कोरोना महामारी ने जिस तरह से वैश्विक जो डिप्लोमेसी है और अर्थव्यवस्था को प्रभावित किया है, उसके मद्देनजर दोनों देश आपसी रिश्तों को नई दिशा देने पर विचार कर रहे हैं। और दोस्तों इससे पहले ब्रिटेन के प्रधान, पूर्व प्रधानमंत्री जॉन मेजर आ चुके हैं गणतंत्र दिवस 1993 में। तो यहाँ पर हमने पॉइंट ये दे दिए हैं, इसको भी आप देख लीजिएगा। थोड़ा सा इसी में यूनाइटेड किंगडम के बारे में जान लीजिए। देखिए कितना छोटा सा देश है और कभी इसका सूर्य अस्त नहीं होता था। विश्व के 118 देशों पर इसने शासन किया, वहां पर इसकी कॉलोनी रही है दोस्तों। हमारे देश पर भी इसने शासन किया।
तो इसकी कैपिटल लंदन है, which is situated on the bank of Thames river, पहले ही बता चुका हूं। प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन है। करेंसी यहाँ की पाउंड स्टर्लिंग है, ध्यान रखेंगे। यहीं पर हिंदी में हमने दिया, ये मानचित्र है, ये देख रहे हैं ना, इंग्लिश चैनल है, ऊपर यह जो है उत्तरी सागर है, बीच में यहाँ डोवर जल संधि है जो फ्रांस और इंग्लैंड के बीच में। यह यूनाइटेड किंगडम किसे कहेंगे? स्कॉटलैंड, वेल्स एंड इंग्लैंड, इसको ब्रिटेन, ग्रेट ब्रिटेन कहते हैं। और जब नॉर्थ आयरलैंड जुड़ जाता है तो इसी को यूनाइटेड किंगडम कहा जाता है, संयुक्त राज्य कहा जाता है दोस्तों। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, नेक्स्ट टॉपिक की ओर, बहुत इंपॉर्टेंट है, लगातार हम लोग इस पर चर्चा कर रहे हैं। नवीकरणीय ऊर्जा, रिन्यूएबल एनर्जीज की बात करते हैं, अक्षय ऊर्जा की बात करते हैं। Wind and solar energy are constantly becoming cheaper with new technologies. दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता है कि ये जो अक्षय ऊर्जा के स्रोत हैं, बहुत सारे स्रोत हैं, लेकिन ये काफी महंगे साबित हो रहे थे। लेकिन पिछले दशक में यानी 10 वर्षों में नवीकरणीय स्रोतों में बिजली की कीमत में बदलाव अब धीरे-धीरे देखने को मिल रहा है। अब देख रहे हैं ना, नाभिकीय जियोथर्मल एनर्जी, जिसको भूतापीय ऊर्जा कहते हैं, जमीन के अंदर से, जैसे अपने यहाँ लद्दाख में पूगा घाटी है, वहां से न्यूजीलैंड में सबसे ज्यादा जियोथर्मल एनर्जी के उत्पादन होता है, अमेरिका तो सब नंबर एक पे है ही। तो ये सब भी करते हैं, जैसे सोलर एनर्जी, कोयला, गैस, गैस पीकर, तटवर्ती पवन ऊर्जा, विंड एनर्जी, सोलर फोटोवोल्टिक, हाँ, ओशनिक एनर्जी, बहुत सारी एनर्जी। तो इसमें देखिए, देखिए जो आंकड़े दिए गए हैं 10 वर्षों में, तो देख रहे हैं ना बढ़ रहा है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं सोलर एनर्जी का लिखा हुआ है कि अब धीरे-धीरे इनकी दर सस्ती, जब ज्यादा बड़े प्लांट लगाएंगे तो जाहिर सी बात है ज्यादा उत्पादन होगा तो हमें सस्ती दरों पर मिलेगा। तो इस तरह से बढ़ते प्रदूषण के चलते कम कार्बन डाइऑक्साइड वाली बिजली आज दुनिया की जरूरत बन चुकी है दोस्तों। क्योंकि आप ध्यान रखें कि ये जो अक्षय ऊर्जा के स्रोत हैं, इनसे अगर हम बिजली उत्पन्न करते हैं तो यह प्रदूषण रहित होती हैं, इससे हमारा पर्यावरण सुरक्षित रहता है, हमारा एनवायरनमेंट हम इसको प्रोटेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। अगर हम इन रिन्यूएबल एनर्जी, अक्षय ऊर्जा स्रोतों का अगर हम प्रयोग करते हैं, क्योंकि हम लोग फॉसिल्स फ्यूल का सबसे ज़्यादा मात्रा में करते हैं प्रयोग, यही कारण है कि कोयले से जो एनर्जी है वो सस्ती हो जाती है, लेकिन पहले की ऊर्जा नवीन स्रोतों की तुलना में अब इससे बिजली सस्ती पड़ती थी कोयले से, लेकिन अब धीरे धीरे क्या है, बड़े प्लांट लगाए जा रहे हैं। तो इसमें देखिए दिया हुआ है पिछले कुछ दशकों में, यानी वो मैंने आंकड़ा दिखाया, इसमें काफी परिवर्तन हुई है। दुनिया के कई देशों में नवीन ऊर्जा स्रोतों से पैदा होने वाली बिजली जीवाश्म ईंधन की बिजली की तुलना में सस्ती पड़ने लगी है। इस बदलाव का कारण है कि नवीन ऊर्जा से जुड़ी तकनीकों का लगातार बेहतर, यानी आप देखिए कि शुरू शुरू में जैसे हम लोग मोबाइल फोन की ही बात करते हैं, 2000 के दशक में देखा था कितने महंगे महंगे फोन आते थे, एंड्रॉयड फोन सपना होता था। आज देखिए तो 5000 4000 में एंड्रॉयड फोन आपके हाथ में आप फोटो खींच सकते नहीं। पहले हम लोग 1200 1500 रुपए में, दो हज़ार ढाई मतलब तीन चार पाँच हज़ार रुपए में जो है ब्लैक एंड वाइट मतलब उसमें स्क्रीन हुआ करती थी। आज रंगीन स्क्रीन मिल रही है, ढाई हज़ार तीन हज़ार में फ़ोन मिल जा रहा है। तो ये क्या है, क्योंकि ज़्यादा मात्रा में हमने उत्पादन किया, ज़्यादा मात्रा में, और हमने टेक्नोलॉजी को विकास किया। तो इसी तरह से इस क्षेत्र में भी अब हम विकसित हो रहे हैं। तो धीरे धीरे सौर ऊर्जा उत्पादन की लागत में 10 सालों में 70 फीसदी की कमी आई है। तो ज्यादा क्षमता के पवन और सौर ऊर्जा प्लांट लगाने पर इसकी कीमत तुलनात्मक रूप से कम हो जाती है, ये ध्यान रखिएगा दोस्तों। अब जैसे कि अब यहां पर देखिए, यहां पर कुछ फैक्ट है। 79 फीसदी बिजली का उत्पादन जीवाश्म ईंधन यानी कोयला, तेल और गैस से होता है और मौजूदा समय में 87 फीसदी CO2 carbon dioxide gas का उत्सर्जन जीवाश्म ईंधन के जलने के ही कारण होता है। तो दोस्तों इसी पर कंट्रोल स्थापित करने के लिए हम लोग इस अक्षय ऊर्जा का प्रयोग की बात कर रहे हैं और हम ही नहीं पूरा विश्व इसमें आगे बढ़ रहा है। तो जलवायु परिवर्तन पर काम कर रहे थिंक टैंक एजेंसी एम्बर की रिपोर्ट के आधार पर 2020 की पहली छमाही में कुल बिजली उत्पादन में पवन और सौर ऊर्जा से बिजली उत्पादन की हिस्सेदारी 10 फीसदी दर्ज की गई है। वहीं भारत भी 10 फीसदी ऊर्जा का उत्पादन किससे, wind energy and solar energy से कर रहा है। वहीं विश्व की महाशक्ति अमेरिका भी 12 परसेंट, चीन, जापान, ब्राजील 10 फीसदी, तुर्की 13 फीसदी बिजली का उत्पादन विंड एंड सोलर एनर्जी से कर रहा है। तो इस तरह से हमारा भारत भी विश्व के विकसित देशों के साथ खड़ा है। अब बात करते हैं साइक्लोन बुरेवी आ चुका है दोस्तों, अभी कुछ दिन पहले आप लोगों ने देखा था, हम लोगों ने चर्चा किया था। अब देखिए यह पांचवां चक्रवात होगा दोस्तों। अभी निवार आया था तमिलनाडु के तटीय क्षेत्रों पर, फिर तमिलनाडु के कराईकल में आ चुका है, दस्तक दे दिया है, वो है बुरेवी। और इसका नामकरण दोस्तों ये ध्यान रखना, इसका नामकरण तो इस बार मालदीव ने किया है इसका नामकरण, ये ध्यान रखेंगे दोस्तों। तो इस साल उत्तरी हिंद महासागर में आकार लेने वाला बुरेवी पांचवां यह चक्रवाती तूफान होगा, ये भी पूछा जा सकता है, लेकिन लगातार आ रहे हैं, ये ध्यान रखेंगे। तो यह, यह इसमें इंपॉर्टेंट ध्यान रखेंगे। चक्रवात गति आ चुका है, सोमालिया में अपना भूभाग बनाया था, महाराष्ट्र में निसर्ग आया था मई में, पूर्वी भारत में अम्फन चक्रवात, तो एक दो तीन जो है अम्फन हो गया, निसर्ग हो गया, और ये क्या कहते हैं आपका बुरेवी हो गया और निवार हो गया। तो इस तरह से पांचवां चक्रवात है दोस्तों, याद रखना। और चक्रवात के बारे में हम बहुत चर्चा कर चुके हैं।
नेक्स्ट है Lucknow municipal corporation 200 crore bond listed on Bombay stock exchange. दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण बात है, उत्तर प्रदेश से यह न्यूज आ रही है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ दो दिनों की यात्रा पर हैं मुंबई। तो मुंबई स्थित बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में लखनऊ नगर निगम यानी लखनऊ म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के 200 करोड़ रुपए मूल्य के म्युनिसिपल बॉन्ड की लिस्टिंग का शुभारंभ किया। इसके साथ ही लखनऊ नगर निगम उत्तर प्रदेश का ही नहीं पूरे नॉर्थ इंडिया का पहला ऐसा निकाय बन गया है जिसने म्युनिसिपल बॉन्ड जारी किया है दोस्तों। और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में म्युनिसिपल बॉन्ड के सूचीबद्ध हो जाने से अब क्या होगा, इससे उत्तर प्रदेश खासकर लखनऊ की जनता को बहुत ज्यादा लाभ मिलेगा। उसके बुनियादी सुविधाएं, उसके जो है इंफ्रास्ट्रक्चर यानी अवसंरचनात्मक संरचना का विकास होगा, जिसमें कोई जो है कई कोई कमी नहीं रहेगी। इस बॉन्ड के माध्यम से जुटाई गई धनराशि को लखनऊ में जो बुनियादी ढांचा योजनाएं हैं उसमें निवेश किया जाएगा। और दोस्तों लखनऊ नगर निगम के बॉन्ड पर निवेशकों को 8.5% फीसदी वार्षिक ब्याज मिलेगा। और इसका जब ये मैच्योर हो जाए, मैच्योरिटी की इसकी जो एज है वो 10 ईयर है, ये ध्यान रखना, इसकी अवधि जो है 10 वर्ष है। और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के बारे में थोड़ा सा जान लीजिए। इसकी स्थापना, यह मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। 1875 में 9 जुलाई 1875 में इसकी स्थापना हुई थी। विक्रमाजीत सेन इसके चेयरमैन हैं, MD and CEO Ashish Kumar Chauhan हैं। और इसमें लिस्टिंग कंपनियां हैं 5439 हैं। दोस्तों ध्यान रखना, यहाँ हिंदी में भी दिया है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट है इंटरनेशनल अफेयर में आज दोनों कोरोना से ही संबंधित खबरें हैं। India Russia relationship will be strengthen with vaccine, यानी भारत और रूस के जो संबंध हैं, हालांकि दशकों से भारत और रूस के संबंध मित्रतापूर्ण संबंध रहे हैं, तो इस संबंध में और प्रगाढ़ता लाने का कार्य कर रही है स्पुतनिक वी। तो the strategic partnership between India and Russia is also visible in the fight against corona. तो भारत और रूस की रणनीतिक साझेदारी कोरोना के खिलाफ लड़ाई में भी दिखाई दे रही है। और रूस की कंपनी की तरफ से कोविड नाइन्टीन के लिए तैयार जो की गई है वैक्सीन का तीसरे व दूसरे व तीसरे चरण का भारत में ट्रायल शुरू हो गया। स्पुतनिक वी इसको कर लीजिए, ठीक है। तो यह जो है ध्यान रखेंगे कि it has been told by doctor Reddy's and RDIF that the done by JSS Medical Research. तो दोस्तों याद रखना डॉक्टर रेड्डीज और आरडीआईएफ यह रशियन कंपनी है की तरफ से बताया गया है कि भारत में दूसरे व तीसरे चरण का ट्रायल कौन करेगा, जेएसएस मेडिकल रिसर्च की तरफ से किया जा रहा है। और यहां पर ध्यान रखना आरडीआईएफ क्या है, तो यह Russian drugs direct investment fund है। यही इसको जो कोविड की सुरक्षा के लिए जो वैक्सीन तैयार कर रही है स्पुतनिक वी, उसमें यह निवेश कर रही थी। यह कंपनी और हमारे देश की डॉक्टर रेड्डी, तो स्पुतनिक बनाने वाली कंपनी पहले ही यह घोषणा कर चुकी है दुनिया के जिन देशों में इस वैक्सीन का बड़े पैमाने पर निर्माण किया जाएगा उनमें भारत भी हमारा शामिल होगा। तो रूस की वैक्सीन के निर्माण को फंड करने वाली company Russian direct investment fund, ध्यान रखना दोस्तों आरडीआईएफ, और भारतीय कंपनी डॉक्टर रेड्डीज को भारत में अगले चरण के ट्रायल की मंजूरी सेंट्रल ड्रग लेबोरेटरी ने मंजूरी दे दी है। दोस्तों ध्यान रखना, इसका 91 फीसदी सफलता दर 95 फीसदी तक रही है। कुल चालीस हजार लोगों ने स्वेच्छा से थर्ड स्टेज के लिए ट्रायल में शामिल होने की सहमति भी दे दी है। और अगला भी महत्वपूर्ण है, Pfizer vaccine gets green signal in Britain. दोस्तों एक तरह से देखा जाए तो विश्व का प्रथम देश ब्रिटेन हो गया है, यानी अमेरिकी कंपनी फाइजर, ये भी पूछ लेगा कहाँ की है, जर्मन कंपनी बायोएनटेक की, जो ज्वाइंट रूप से विकसित कोरोना वैक्सीन के इस्तेमाल को ब्रिटेन ने स्वीकृति दे दी है और यह कदम उठाने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है। वहां पर अगले सप्ताह से शुरुआत से ही टीकाकरण का कार्य शुरू हो जाएगा, यानी वैक्सीन लगना शुरू हो जाएगा। तो ये एक अच्छी खबर है दोस्तों। तो ब्रिटिश नियामक मेडिसिन है and health care product regulatory agency ने वैक्सीन के इस्तेमाल के लिए स्वीकृति देते हुए फाइजर की वैक्सीन को पूरी तरह से सुरक्षित है। परीक्षण में यह वैक्सीन में बचाव कितना 95% तक सफलता पाई है, ये सबसे महत्वपूर्ण है। दोस्तों बोरिस जॉनसन ने कहा है कि वैक्सीन के इस्तेमाल से हम अपने लोगों की जान बचा पाएंगे और फिर हम अपनी अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ कर सकेंगे। दोस्तों याद रखना, ब्रिटेन जो है, ये लाइन बहुत महत्वपूर्ण है, इसको अंडरलाइन कर लेना कि ब्रिटेन सबसे ज्यादा डेथ, यानी यहां पर ये देखिए, इसको मैं underline, the Britain is the country with the highest number of death from Covid in Europe, यानी यूरोप महाद्वीप में सबसे अधिक कोविड से मरने वालों की संख्या कहां है? ब्रिटेन में है। करीब साठ हजार लोग काल के गाल में समा गए, यानी कोरोना ने उनको निगल लिया। तो दोस्तों ब्रिटेन टीकाकरण शुरू करने की घोषणा करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है। वैसे अमेरिका ने मध्य दिसंबर तक टीकाकरण शुरू करने की बात कही है, लेकिन इस पर कोई अभी आधिकारिक घोषणा नहीं है, नहीं हुई है, यानी no official announcement has been made in this regard. ध्यान रखेंगे दोस्तों। अब बढ़ते हैं इंटरनेशनल पर्सनालिटी में। दोस्तों यह देख रहे हैं जोसेफ बिडेन के कंधे पर हाथ रखे हुए हमारे भारतीय इंडियन अमेरिकन माजू वर्गीज। दोस्तों यह नाम बस याद रखिएगा, अमेरिका के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जोसेफ बाइडेन, जो कि अमेरिका के छियालीसवें राष्ट्रपति होंगे। समझ में आई बात? कौन से राष्ट्रपति होंगे? छियालीसवें राष्ट्रपति। और उन्होंने भारत के एक और नागरिक को अपने साथ जोड़ लिया है। वह कौन है? माजू वर्गीज। तो यह माजू वर्गीज क्या करेंगे? भारतवंशी नाम जुड़ा है। और दोस्तों यह पेशे से वकील हैं। इनके पेरेंट्स केरल के थिरुवेल्ला के रहने वाले थे माजू के, ये ध्यान रखिएगा। तो माजू शपथ ग्रहण समारोह में होने वाले उत्सवों के डायरेक्टर इनको नियुक्त किया गया है, ये ध्यान रखिएगा। और माजू पूरे इलेक्शन में जोसेफ बाइडेन और वाइस प्रेसिडेंट कमला हैरिस के साथ रहे और वे डेमोक्रेटिक पार्टी से लंबे वक्त से जुड़े हुए हैं। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि 20 जनवरी को बाइडेन राष्ट्रपति और कमला हैरिस उपराष्ट्रपति की शपथ लेंगे। तो इनॉग्रल कमेटी कैंप का जो है इनको क्या बनाया गया है, चीफ बनाया गया है, ये ध्यान रखिएगा। इसी तरह से भारत की नीरा टंडन को ऑफिस मैनेजमेंट एंड बजट का डायरेक्टर बनाया गया है। माजू साहब दूसरे हो ही गए, हाँ ध्यान रखें। तो इस तरह से कई विवेक मूर्ति को बाइडेन टीम में शामिल हो ही चुके हैं, जो है पूर्व सर्जन रहे हैं। तो इन सब के बारे में हम चर्चा कर चुके हैं दोस्तों। विवेक को कोविड टास्क फोर्स का सह अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अतुल गावंडे और सेलिन गाउंडर को कोविड टास्क फोर्स में भी शामिल किया गया है। इसी तरह किरण आहूजा को कार्मिक प्रबंधन की जो है जिम्मेदारी दी गई है। तो इस तरह से किरण आहूजा, बहुत सारे भारतीय जो है बाइडेन के जिस तरह से टीम में वर्क कर रहे हैं। अब बढ़ते हैं बैंकिंग और वित्त संबंधी समाचारों में। India will export rice to China. दोस्तों यहां पर आप देख रहे हैं कि तनावपूर्ण माहौल में बात आ गई है कि चीन भारत से चावल लेगा। वैसे जो चावल के उत्पादन में दोस्तों प्रथम स्थान चीन का है, लेकिन विश्व का सबसे बड़ा आयातक देश, इंपोर्टर कह सकते हैं, इंपोर्ट करने वाला चावल का देश चीन है दोस्तों। चूंकि विश्व की सबसे अधिक जनसंख्या है तो चीन भारत से व्यावसायिक रिश्ते को फिर से सामान्य बनाने के लिए प्रयासरत है। और वो भी प्रयासरत इसलिए नहीं है, बहुत बहुत ही यह कह सकते हैं कि बहुत शातिर है, क्योंकि भारत अन्य देशों की अपेक्षा चावल तीस डॉलर कम रुपए में दे रहा है, इसलिए वह लेने के लिए इच्छा जाहिर की है। India's exporter will export rice to China at price of 300 per ton, और वो 300 डॉलर पर टन यानी 300 डॉलर एक टन पर पैसा हमारा भारत लेगा। तो ऐसे में इसलिए भारत से यह व्यापारिक रिश्तों को बढ़ाने का प्रयास कर रहा है। और भारत दोस्तों चावल का सबसे बड़ा निर्यातक देश है, ध्यान रखना। तो चीन चावल का सबसे बड़ा आयातक है, भारत चावल का सबसे बड़ा निर्यातक देश है दोस्तों। तो यह भारत के मुकाबले चीन के सामने मैंने क्या कहा, तीस डॉलर कम कीमत पर देने की पेशकश की। यही कारण है कि चाइना भारत से चावल ले रहा है। और यहां पर देख लीजिए, चावल के उत्पादक राज्यों में विश्व में सबसे अधिक चाइना, दूसरे नंबर पर इंडिया, तीसरे नंबर इंडोनेशिया, चौथे पे बांग्लादेश, पांचवें वियतनाम। कम से कम टॉप थ्री आप लोग याद रखिए। और सबसे बड़े निर्यातक देशों में India, Thailand, Vietnam and Pakistan, यानी world largest producer of rice China, India, Indonesia, Bangladesh, Vietnam. और largest exporter of rice Bharat, Thailand, Vietnam and Pakistan. और भारत में सबसे बड़े लार्जेस्ट प्रोड्यूसर कौन है? वेस्ट बंगाल, उत्तर प्रदेश और पंजाब हैं दोस्तों। और दोस्तों चावल के लिए क्या आवश्यक दशा होनी चाहिए? याद रखना, इट इज ए ट्रॉपिकल, यानी जिसे धान कहते हैं पैडी, तो धान के लिए आवश्यक दशाएं क्या होनी चाहिए कि इसके लिए क्या है कि 21 से 27 डिग्री यानी 21 टू 27 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर होना चाहिए, 150 सेंटीमीटर यानी कह सकते हैं 120 सेंटीमीटर तक वर्षा होनी चाहिए। और it is tropical climate crop, इसे उष्णकटिबंधीय कह सकते हैं फसल कहा जाता है, ये ध्यान रखें, उष्णकटिबंधीय जलवायु की यह फसल है जिसमें वर्षा की आवश्यकता होती है, यह ध्यान रखना दोस्तों। तो इस तरह से भारत में सबसे अधिक पश्चिम बंगाल चावल का उत्पादन करता है। अगला बढ़ते हैं पुस्तकें और पुरस्कारों में। दोस्तों आज हमने 5 प्रमुख पुस्तकों को लिया है, इसको याद रखिएगा। जैसे क्रिकेट द्रोणा, यह जतिन परांजपे एंड आनंद बसु की है। Netaji India's independence and British archive doctor Kalyan Kumar Dey की है। अमेजिंग अयोध्या नीना राय की है। क्लीन इंडिया रेवोल्यूशन, इसकी जो प्रस्तावना है उसको नरेंद्र मोदी हमारे देश के प्रधानमंत्री ने लिखा है। एंटरप्रेन्योरशिप इन इंडिया यानी भारत में उद्यमिता, कलराज मिश्र, ये भी, ये भी भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता रहे हैं। अब आते हैं खेल समाचारों में। Lionel Messi fined 600 euro for tribute to Maradona. दोस्तों अर्जेंटीना के स्टार फुटबॉलर डियागो माराडोना को श्रद्धांजलि देने के लिए अपनी जर्सी उतारने वाले लियोनेल मेसी पर 600 यूरो का जुर्माना लगाया गया है। स्पेनिश फुटबॉल महासंघ ने रविवार को स्पेनिश लीग में ओसासुना पर बार्सिलोना की 4-0 की जीत के बाद यह जुर्माना, देख रहे हैं ना, मेसी ने टी शर्ट जो है वह मैराडोना की पहन ली थी, तो याद रखना इस वजह से उनके ऊपर यह लगाया गया है। इवन बार्सिलोना क्लब पर भी 180 यूरो का लगाया गया है, ये ध्यान रखेंगे दोस्तों, यहाँ पर दिया हुआ है। तो अर्जेंटीना की स्टार मेसी ने गोल करने के बाद बार्सिलोना की जर्सी उतारकर मैराडोना के पुराने क्लब नेवल्स ओल्ड बॉयज की जर्सी पहने। इसके बाद दोनों हाथ आसमान में उठाकर उन्होंने फ्लाइंग किस किया और मैच के बाद मेसी ने अपने इस फोटो के साथ माराडोना की तस्वीर पोस्ट करके लिखा फेयरवेल डियागो माराडोना। दोस्तों ध्यान रखना, इस तरह से उनका भी पिछले हफ्ते ही दिल का दौरा पड़ने से निधन हो गया था, तो बार्सिलोना पर भी महासंघ ने 180 यूरो का जुर्माना लगाया है, यह ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं महत्वपूर्ण दिवस में दोस्तों, आज international day of persons with disability, हाँ दिव्यांग दिवस कह सकते हैं, विकलांग व्यक्तियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस या दिव्यांग, हमारे देश में अब दिव्यांग शब्द का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों यह 3 दिसंबर को मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र संघ ने 1992 में यह घोषणा की थी, यह ध्यान रखना। और इस बार का जो थीम है building back better toward a disability inclusive accessible and sustainable post COVID nineteen world, तो ये ध्यान रखना, ये काफी महत्वपूर्ण है थीम। अब बढ़ते हैं next, let us talk about सम इंपॉर्टेंट फैक्ट, यानी अब देखिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट फैक्ट अबाउट, यहाँ पर इसको यहाँ पर लिख लीजिए रूस, हाँ रसिया के बारे में हम लोग लिखेंगे। किसके बारे में? जैसे हम लोग ब्राज़ील के बारे में चर्चा किया, अर्जेंटीना के बारे में किया, कनाडा के बारे में किया, जापान, आज दोस्तों हम लोग रूस के बारे में, हमारा सबसे अच्छा मित्र रहा है। तो दोस्तों क्षेत्रफल के आधार पर विश्व का सबसे बड़ा देश, पंद्रह देशों के अलग होने के बावजूद भी आज भी यह विश्व का सबसे बड़ा देश है, largest country in the world area wise. और दोस्तों इसकी कैपिटल मास्को, जो कि मस्कवा नदी के किनारे बसा है, सबसे बड़ा नगर भी है, याद रखना। और यह भी पूछ सकता है कि मॉस्को कहाँ स्थित है, रूस में, यूरोप में है कि एशिया में? तो दोस्तों ये यूरोप में है। और दोस्तों यहाँ कुल ग्यारह टाइम जोन है, चूंकि इतना लंबा है दोस्तों तो इस तरफ से इस तरफ में बहुत समय अंतराल हो जाता है। जैसे हमारे यहाँ पर भारतीय मानक समय रेखा 82 एंड हाफ ईस्ट एक ही है ना, यहाँ पर 11 स्टैंडर्ड टाइम है। दोस्तों रूस को दो महाद्वीपों का देश कहा जाता है, यूरोप और एशिया। रूस के पूर्व में प्रशांत महासागर, अब देखिए इसको मानचित्र में भी हम लोग देखेंगे तो और आसान हो जाएगा, यानी इसके ईस्ट में प्रशांत महासागर, पश्चिम में बाल्टिक सागर तक विस्तृत है यह। और रूस के उत्तर में आर्कटिक ओशियन, दक्षिण में काकेशस पर्वत है, ये ध्यान रखना दोस्तों। और रूस के दक्षिण पश्चिम भाग में काकेशस पर्वत, काला सागर और कैस्पियन, यही कह सकते हैं कि यूरोप को एशिया से अलग करते हैं यह तीनों पॉइंट, ये ध्यान रखना दोस्तों। यह रूस के एशिया वाले भाग को साइबेरिया कहा जाता है। कैस्पियन सागर खारे पानी की, और बैकाल झील क्या है, मीठे पानी की झील है। और बैकाल सबसे गहरी, deepest lake in the world, रूस में ही है, विश्व की सबसे गहरी झील। और कैस्पियन सागर विश्व की सबसे बड़ी लवणीय झील, यानी यह तीन लाख इकहत्तर हजार वर्ग किलोमीटर में फैली हुई है। दोस्तों पहले भी बता चुका हूं, आर ए के I T याद रखना, यानी रूस, अजरबैजान, कजाकिस्तान, ईरान, तुर्कमेनिस्तान, यह पांच देश इसकी सीमा को स्पर्श करते हैं कैस्पियन सागर को। और यहाँ का जो सबसे ऊंचा पर्वत है एल्ब्रुस, ध्यान रखना काकेशस पर्वत में ही यह स्थित है। साइबेरिया में गर्मी में वर्षा होती है, जबकि यूरोपीय भाग में सर्दियों में वर्षा होती है, यह भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहाँ सर्वाधिक वर्षा काकेशस पर्वत पर होती है। और रूस में जो नदियां बहती हैं, डॉन, वोल्गा, अमूर, लीना, येनसी, ओब, ये सब महत्वपूर्ण नदियां बहती हैं। अमूर नदी रूस व चीन के बीच सीमा, ये one of the most important fact है, ध्यान रखना दोस्तों। रूस की कैस्पियन सागर, देखिए अब कैस्पियन सागर लेक भी रूस में ही कहा जाएगा चूंकि टच करती है। लेडोगा, ओनेगा, बैकाल, ये सब झीलें जो है, तो ये जो लडोगा ओनेगा है ये यूरोपीय भाग में है, बैकाल कहाँ है, एशियन पार्ट में है। और कैस्पियन सागर विश्व की सबसे बड़ी झील, जैसा कि मैं बताया ही आपको। वोल्गा और यूराल जैसी प्रमुख नदियां ये कहाँ, कैस्पियन सागर में आके गिरती हैं। और सबसे लंबी नदी वोल्गा नदी है, याद रखना दोस्तों, यूरोप की भी सबसे लंबी नदी अगर रूस को शामिल किया जाता है तो।
इस तरह से बैकाल विश्व की सबसे गहरी झील है, बता ही चुका। सबसे लंबा रेल मार्ग, ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग, सेंट पीटर्सबर्ग जिसे लेनिनग्राद कहा जाता है से व्लादिवोस्टक तक यह 9340 किलोमीटर इसकी लंबाई है दोस्तों। इसकी अब आइए मानचित्र में देखते हैं, ये देख रहे हैं ना, यहाँ पर एक छोटा सा बाल्टिक में भी यहीं लेनिनग्राड है। मानचित्र में देखेंगे तो लेनिनग्राड क्षेत्र है, यहाँ आप यहाँ पर देखिए ना, ये छोटा सा रूस का ही पार्ट है। तो लेनिनग्राड इसे सेंट पीटर्सबर्ग कहते हैं, यहाँ से यहाँ तक यानी बरखोयांस्क तक जुड़ा होता है, याद रखना दोस्तों रूस का। तो यह जो है देख रहे हैं ना साइबेरिया पार्ट, इसका टुंड्रा, साइबेरियन रिवर्स, आर्कटिक क्षेत्र, टैगा पार्ट, यहाँ यूराल माउंटेन। तो ये यूराल माउंटेन ही यूरोप और एशिया को अलग करता है दोस्तों, ये ध्यान रखना। यहाँ पर यह महत्वपूर्ण हो जाता है। वोल्गा नदी, देखिए इसमें सारे पॉइंट हैं, इसको मैं वो नहीं करूंगा। यहाँ पर ये देख रहे हैं ना, ये कैस्पियन सागर लेक है, ध्यान रखना दोस्तों, ये कैस्पियन सागर लेक है, यही अलग कर रही है एक तरह से देखा जाए तो एशिया और यूरोप को। तो यह महत्वपूर्ण हो जाता है। इधर आप देख रहे हैं ना आर्कटिक ओशियन है, इधर पैसिफिक ओशियन है, इधर बाल्टिक सी को, वही मैंने कहा ना लेनिनग्राड को टच करता है, और ये कैस्पियन सागर को टच कर रहा है। तो ये इस तरह से यह घिरा हुआ है। तो ये मानचित्र जरूर देखना प्यारे बच्चों। अब बढ़ते हैं आप लोगों के सेक्शन में। आज उत्तर देने वालों में है सूरज उपाध्याय, ज्ञान रंजन साहू, विक्की, प्रभा के डी आर और सौरभ चौधरी, हर्षित दीक्षित, सोनिका खंडेलवाल और मानसी कनौजिया। इन लोगों ने आज उत्तर दिया है। आज कम लोगों ने उत्तर दिया है, क्या कारण है? आप लोग ज्यादा से ज्यादा लोग उत्तर देने का प्रयास करें प्यारे बच्चों। तो आइए फर्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, in whose honour will December be celebrated as pride month या गौरव माह भी कह सकते हैं इसको, ध्यान रखना। तो कोरोना वॉरियर्स के लिए, सफाई कर्मचारियों के लिए, सैनिकों के सम्मान में या वृद्धों के सम्मान में, किसके सम्मान में मनाया जाएगा? नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2021 के गणतंत्र दिवस पर मुख्य अतिथि कौन होंगे, चीफ गेस्ट कौन होंगे? KP Sharma Oli, Boris Johnson, Vladimir Putin, Emmanuel Macron. दोस्तों अब भारत अब केपी शर्मा ओली ओली को अब नहीं बुलाएगा, अब जो है विकसित देशों के महत्वपूर्ण शक्तिशाली देशों को, चूंकि अब भारत अब लीडर के रूप में खड़ा हुआ है तो सब विश्व के जो विकसित देश हैं भारत की ओर आकर्षित हो रहे हैं, तो अब वो लोग जो है मुख्य चीफ गेस्ट बनने के लिए बेताब हैं। नेक्स्ट है, भारत कितने फीसदी ऊर्जा का उत्पादन विंड और सोलर की मदद से कर रहा है? 8%, 10%, 12% एंड 14%। नेक्स्ट है, चक्रवात बुरेवी का नामकरण किस देश ने किया है? Which country has named the cyclone Burevi? Sri Lanka, Bharat, Maldives या पाकिस्तान? नेक्स्ट क्वेश्चन है, which has become the first body in North India to issue a municipal bond? यानी उत्तर भारत का ऐसा कौन सा पहला निकाय बन गया जिसने म्युनिसिपल बॉन्ड, म्युनिसिपल बॉन्ड जारी किया है? गाजियाबाद नगर निगम, लखनऊ नगर निगम, कानपुर नगर निगम या प्रयागराज नगर निगम। नेक्स्ट है, अभी तक यूरोप में कोरोना से सर्वाधिक मृत्यु किस देश में हुई है? यानी which country has the highest death due to corona in Europe so far, यानी यूरोप देश, यूरोपियन देशों में ध्यान रखिएगा। हाँ, तो इसमें Italy, Spain, England and France. Next question है, विश्व का सबसे बड़ा चावल निर्यातक देश कौन है? Which is the world largest rice exporting country. जैसे इंपोर्टर का क्या बताया था, इंपोर्ट करने वाला चीन है, निर्यातक क्या होगा? जल्दी से उत्तर देना है इन चारों में से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when is the international day of persons with disability celebrated, यानी विकलांग व्यक्तियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? 1 दिसंबर, 2 दिसंबर, 3 या 4 दिसंबर। नेक्स्ट है, अमेजिंग अयोध्या पुस्तक की लेखक कौन है? अरुंधति रॉय, किरण देसाई, नीना राय या उमा भारती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो महाद्वीपों का देश किन दो देशों को कहा जाता है? चाइना एंड मंगोलिया, यानी which two countries are called country of two continent. जल्दी से बताइएगा, रूस टर्की, रूस चीन या टर्की और ईरान। तो इस तरह से आज का वीडियो हम लोगों ने लिया दोस्तों। आशा करता हूं कि आप लोगों को आज का भी वीडियो अच्छा लगेगा और तुरंत उत्तर देने का प्रयास करिएगा। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और अपने दोस्तों को भी करने के लिए बोलिएगा और वो लोग भी जैसे कि ज़्यादा से ज़्यादा इसका लाभ ले सकें। थैंक यू दोस्तों।